कि है विए इंड इस्टुडेंट्स हाई इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बैलेंडा के के बारे में और काफी इंपोर्टेंट कुईस्टिन है दरे आपके सेलबस में है तो बैलेंडा का करेक्टर बारबर पूछा जाता है तो जरूरी है जानना तो आएज देख decision philosophies of literature हमेशा से एक पुर्ण पक्ष होता है मतना हतियार होता है कर डीजेश्ट के किस तरह से आपने करेक्टर्स खो सजाया है पिरोया है इनने करेक्टर हरे संग वाद कि तो कानी्यक्रा कि क्योंने कम जोरो इंटου ट्रॉंग वन एन मेक इट ए मास्टर पेस लेकिन करेक्ट्राइजिशन यह दी आपकी अच्छी है आपको बेहतरिन आता है तो आप जो है एक कमजूर कहानी को भी एक अच्छी तरीके से ढाल सकते हैं जैसा कि फिल्मों में भी होता है एक गिसी पीटी कहानी को भी करेक्टर् बात करें जैसे कि जॉफ्रे चॉसर, हेंरी फिल्डेंग, जैन आउस्टन, जे ए एनी हो गए यहां पर, सेक्सपियर और मिल्टन आर वन अप देम और उनमें से पोप की भी गिनिती की जाती है although he has delineated all the characters skillfully, हलाकि उन्होंने सारे characters को बहुत अच्छे से सजाया है but the character which has attracted, लेकिन जिस character ने हम लोग का ध्यान आकरसित किया है, the readers, जितने भी पाठक है, is Belinda, वो Belinda है पोप has used the whole of his energy, उसने पूरी उर्जा का इस्तेमाल किया है, and knowledge, और पूरी अपने ग्याजानकरी का भी इस्तेमाल किया है, to make her a forceful character, एक जवरदस्त सा पात्र बनाने के लिए Belinda is central figure in Pope's poem, Pope की कविता में, एक central figure के तौर पर Belinda को दिखाया गया है, it is said that, और यह कहा जाता है, कि she is the man but mean character of the poem, वो एक मोखे पात्र ही नहीं, बलकि उसी पर यह पूरा मोख heroic epic जो है, टिका हुआ है She is introduced in the poem as a paragon of beauty and female charm, यानि एक कह सकते हैं कि एक आदर्स के तौर पर उन्हें दिखाया गया है, सुन्दर्ता के आदर्स के तौर पर, और female charm, खास करके जो महिलाओं की जो सुन्दर्ता होती है She is not only a priest, वह एक सिर्फ बुजारी ही नहीं, but she is also compared to a warrior, वह एक योद्धा के तौर पर भी दिखाया गया है, arming for the battle, जो कि युद्ध के लिए तयार है For the battle, she emerges as a heroic figure, और युद्ध के लिए जो है, वह एक बहुती बहतरिन figure के साथ तयार होती है She emerges as a heroic figure, and conqueror, और विजेता भी रहती है वो, in the epic, इस epic में Pope seems to be enamored with his own creation, और ऐसा लगता है, पढ़ने के दौरान, जानने के दौरान, कहानी को, epic को पढ़ने के दौरान की, Pope खुद उस character से आकरसित हो गया है He describes her as the brightest fair, मतलब सुन्दरताओं में भी सुन्दर, सबसे ज़्यादा सुन्दरियों में भी सुन्दर, and the fairest of mortals, और दुनिया में सबसे खुप सुरत महिला के तौर पर, लड़की के तौर पर उसे दिखाया गया है It is very obvious, और यहां काफी सवभाविक ही है, when we see her during her ride, जब हम उसे देखते हैं, our temps, over temps, कि जब वो टेम्स नदी के उपर से गुजरती है, Belinda smiled, वो हसती, मुश्कुराती, and all the world was gay G-A-Y, gay मतलब होता है, खुश हो जाना, और पूरी दुनिया हसने लगती है, मुश्कुराने लगती है, यानि काफी अच्छे थे इसका character characterization किया गया है, character description इसका In Pope's age, Pope के समय में, late sleeping, देर रात सोना, and late rising, और देर से जगना, were common among the ladies, महिलाओं के बीच काफी आम बात थी, of aristocratic classes, और खास करके जब हम राजसाही परिवारों की बात करें तो Belinda is the representative of such woman, और उनी तरह की महिलाओं में, जो है, Belinda गिनी जाती है, she gets up at 12 o'clock, वो बारा बज़े जगती है, दो पहर में, even she is not fully awake, और तब भी वो पूरी तरह से जगती नहीं है, rather she regards herself as sleepless beloved, और यह सा लगता है, उन्हें नीन से काफी ज़्यदा प्रेम है Now lap, देखिए, यहाँ पर एक line मैंने उठाया हुआ है, Now lap dogs give themselves throwing sick and sleepless lovers just at 12 o'clock, उसके जो pet dogs, उसे जगाने का प्रेयास करते हैं, लेकिन वो जगती नहीं है, उसे और भी सोने की इच्छा होती है, उनकी Second prominent aspect of the woman of Pope's age, Pope के समय की जो दूसरी मुख्य बाते है महिलाओं की, was that they were fond of decorating themselves, खुद को सजाने की सौकीन होती थी हमेशा से जैसा की होता आया है, to win the attention, क्यों? कि ताकि ध्यान आकर सीद कर सके सबों का, और यही होता है purpose हमेशा Belinda as a representative of the woman of that age, और उस दौर की महिलाओं के representative के तौर पर, spends too much time, बहुत सारा समय व्यतीत करती हैं, in her dressing room, अपने कपड़े पहनने में, dressing room में, there dwells from India, perfumes and from Arabia, मतलब समझ सकते हैं, उसके सिजावट के समान, India, Arabia, spotted comms made of tortoid cell and ivory and signing pins, third important feature of the woman of Pope's time was that they were vain and proud, मतलब उनकी एक और जो कह सकते हैं, खासियत कहें या बुराई कहें, जो भी कहें, जा एक कोई भी पहलू कहें, तो वो बेकार होती थी दिखने में, लेकिन उन्हें काफी ज़्यदा गमंड होता था, गमंडी होती थी, Belinda is also proud and arrogant, वो भी काफी गमंडी और गुसेल टाइप की है, वो कभी दिखाती नहीं है ऐसा, to anyone, किसी के भी सामने, however, she smiles to all of them in thankfulness, और जवाब में ये सब के प्रती अपना मुस्क्राय हुआ चेहरा ही सामने लाती है, another important feature of the aristocratic woman, और राजसाई महिलाओं की जो एक और खास बात है, was that they knew all the tricks to attract all young gallants, यानि जितने भी young gallants हैं, उनको आकर परसिद करने का इनके पास बहुत सारा तरीका होता था, Belinda also knows these tricks, और Belinda को भी सोहाबी के पता है, to trap फसाने के young gallants, यूबकों को फसाने के सारे तरीके, and nourished two locks, और यही कारण है कि उसने दो लटे बढ़ाई है, नरिस मतलब होता है grow करना, which add charm to her beauty, जो कि उसकी सुन्दरता मे चार चांद लगा देती है, अब एक और लाइन देखेंगे हम लोग, this nymph to the destruction of mankind, और यह क्यों है, यह मानवजाती के विनास के लिए है, there is two locks, which gracefully hung behind, जो कि उसके सेहरे के बगल में लटकती है, jealousy and hypocrisy, पाखंड और इर्ष्या, though was another important feature of the woman of Pope's age, पोप के समय के महिलाओं की एक और जो खास बात थी, कि उनके अंदर इर्ष्या की भावना काफी ज़्यादा थी, और पाखंड थी वो महिला है, Belinda is also a girl, वो अभी एक लड़की है, of double standard, मतलब double standard मतलब कह सकते हैं, यानि a woman who uses chances, जो अपने मौके का फायदा उठा सकती है, यानि वो किसी एक बात पर टेकी नहीं रहती है, double standard इसे ही कहा जाता है, यानि अपने भासा में कहें तो चालू, है ना चालू लड़की, थोड़ा false, वो हमेशा जो है, जूट मूट की modesty, false modesty, जूटी मर्यादा दिखाने का प्रयास करती है, बट inwardly, लेकिन अंदर से, she wishes to be in the company of the young man, वो मर्दों के बीच रहना चाहती है, यूबकों के बीच रहना चाहती है, she desires that her favorite lock should be cut, और उसके मन में भी ये इच्छा है, कि उसके लोता है कि कास किसी को ये लट इतना पसंद आजाए कि वो आए और काट ले, for the woman repetition was more important than honor, यानि सम्मान से ज़्यादा repetition, यानि मर्यादा ज़्यादा माहने रखता है, same is the case with Belinda, Belinda के साथ ऐसा ही है, since she has lost her lock, चुकि वो अपना लट को दीती है, last में, she cries, वो रोती है, return the lock, ल high-vaulted roofs of the hampton court echo with the same words, और यह आवाज चारु तरफ गुझने लगती है, she experienced greater resentment, वो पस्चातावा अपना पस्चाताब जताती है, दिखाती है, over the cutting of the lock, अपने लट को काटने के बाद, the portraits of Belinda, Clarisha, like woman, have compelled some critics to think that Pope is very harsh in portraying the female characters, कुछ लेखकों का ऐसा मानना था कि यह महिलाओं के परती काफी bitterly pace आते थे, उनका सोभाव काफी रूखा होता था, but I think, लेकिन मुझे लगता है, पोप's real purpose was to satirize women for their coquetry, artificiality and jealousies, यानि इर्शा के लिए, artificiality के लिए, यानि जूट मोट की बनावटी अपने रवईये के लिए, और coquetry क्या होता है, तो sexual behavior ये एक तरह का है, उसका एक तरह से mock किया है इन्होंने, पोप ने, पोप's attitude towards Belinda, पोप का जो attitude है Belinda के परती, is very mixed, काफी दोगला है, and complicated, और काफी रहस्यमाई है, it is mocking and yet tender, हलाक ये उपास जनक है, लिकिन फिर भी जो है काफी सुन्दर है, and admiring, और परसन सा जनक भी, but yet critical, और नाजुक भी, so this was the character of Belinda, the very famous character of the rape of the lock, which is a mock heroic epic by a legendary pope, so thanks for watching the video, we'll see the next video,